दोस्तों, आज की इस वीडियोस में हम बातें करने वाले हैं Aadhar Card को आप कैसे लिंक कर सकते हो अपने PAN card से। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियोस में हम लाइव बताएँगे आप लोगों को कैसे आप Aadhar Card से जो है अपना लिंक कर सकते हो PAN card. तो PAN card को लिंक करना Aadhar Card से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया सभी के लिए। जी हाँ दोस्तों, जितने भी इंडियाज़ में इनकम टैक्स फिलिंग का जो है एक्ट के थ्रू आपको ये लिंक करना अनिवार्य है और आपको लिंक करना पड़ेगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको दो मिनट के अंदर सिखाएँगे कि कैसे आप PAN card को जो Aadhar Card से लिंक कर सकते हैं। दोस्तों लाइव बताऊँगा इस वीडियो में। दोस्तों अगर बातें करें PAN card और Aadhar Card से लिंक की बेनिफिट की, तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होता है। जी हाँ दोस्तों, आप एज ए PAN card को जो है लिंक करके आप आइडेंटिटी प्रूफ में जो है आप यूज़ कर सकते हो PAN card का, या फिर परमानेंट अकाउंट नंबर का जो है आप यूज़ करके कहीं भी आप पासपोर्ट वगैरह जो है दस दिन के अंदर जो है पासपोर्ट बन जाएगा, या फिर आपको फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट में आईटीआर भरने की बात आती है दोस्तों, तो आप जो है वहाँ पे अपना PAN card से अगर आपका Aadhar Card से लिंक है दोस्तों, तो आप आईटीआर फिल कर सकते हो। वहाँ पे online जो है सिर्फ ओटीपी वैलिडिट रहेगा, जिससे कि ओटीपी से आप वहाँ पे वेरीफाई कर सकते हो आईटीआर। तो सो इस वीडियोस में हम बातें करेंगे दोस्तों कैसे आप लिंक कर सकते हो। तो बिना समय गवाए हुए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो so let's go start this video. Income tax department government of India e filing anywhere any time का जो लिंक है वेबसाइट का दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हो और वहाँ से आप फिल कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको जो है क्लिक करने के बाद आपको link Aadhaar पे का ऑप्शन मिल जाएगा। वहाँ पे आप सबसे ऊपर में आता है आपको PAN card, तो यहाँ पे आपको PAN card फिल कर देना है। जैसा कि मेरा ई ई पी पी बी बीस तैंतीस ए है, तो यहाँ पे हम PAN card फिल कर दिए हैं। उसके बाद नीचे ऑप्शन आता है सेकेंड्स आधार का, तो यहाँ पे हम आधार नंबर जो है इसको फिल कर देंगे। जैसा कि मेरा है तीस तेरह पैंतालीस छियासठ सत्रह पैंतीस। उसके बाद यहाँ पे हमको नेम एज पर आधार जैसे कि सूरज कुमार फिल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है एक ऑप्शन मिल जाता है I have only year of birth in Aadhaar card. दोस्तों इसका मतलब होता है कि आपके Aadhar Card पे केवल ईयर मेंशन है आपके Aadhar Card पे, तो इस पे टिक करना है, अदरवाइज इस पे टिक नहीं करना है। जैसे कि आपका डेट ऑफ बर्थ है पाँच नवंबर 2000 और आपके Aadhar Card पे पाँच नवंबर नहीं लिखा हुआ है और आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 2000 लिखा हुआ है, आपके डेट ऑफ बर्थ में सिर्फ सन लिखा हुआ है जो कि आपका ईयर बर्थ ईयर, तो आपको इसमें टिक करना है। अदरवाइज आपके डेथ लिखे हैं मेंशन है Aadhar Card में, तो आपको ये ऑप्शंस नहीं टिक करना है। तो मेरा मेंशन है, यहाँ पे टिक नहीं करेंगे। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन का जो है यू आई डी आई का जो है वैलिडेट आधार डिटेल्स, उस पर आपको क्लिक कर देना है। सिंपली क्लिक करने के बाद आपको नीचे कैप्चा का ऑप्शंस मिलता है, तो captcha L H B B A four जो मेरा है, यहाँ पे जो भी आपके कैप्चा होंगे वो कैप्चा फिल कर देंगे। और आपका जो है यहाँ पे नीचे लिंक ऑप्शंस दिखाई दे रहा है लिंक आधार, तो आप उस पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका लिंक हो जाएगा सिंपली। तो ये देखिए लोडिंग हो रहा है, तो चलिए इसको लिंक होने देते हैं। अब ये लिंक हो चुका है आपका PAN card with Aadhaar card से। तो इसका आप स्टेटस अगर चेक करना चाहते हैं तो आप स्टेटस को भी चेक कर सकते हैं। सिंपली आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको click here to view status पे क्लिक कर सकते हैं। आप अगर ऑलरेडी सबमिट कर चुके हैं लिंक रिक्वेस्ट आधार से तो आप वहाँ से स्टेटस भी चेक कर सकते हो। तो आपको क्लिक here पे क्लिक कर देना है सिंपली। उसके बाद यहाँ से आपको सबसे पहले PAN card ऊपर में फिल करना है, फिर नीचे में आपका आधार नंबर। आपको अपना PAN card और आधार कार्ड फिल करने के बाद यहाँ पे आपको व्यू लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक कर देना है। तो चलिए इस पे क्लिक कर देते हैं, व्यू लिंक आधार स्टेटस। तो उस पर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है your PAN is linked to Aadhaar, यहाँ पे जो है शो हो रहा है आपको ऊपर में। जिस तरह से आप मेरा कंफर्म हो गया कि अब मेरा आधार जो है PAN card से लिंक है, आप भी इस तरह से कंफर्म कर सकते हो। सो दोस्तों आप लोग इसी तरह से जो है अपना PAN card को जो है आधार कार्ड से लिंक कीजिए और इजी वे में ई फिलिंग के वेबसाइट जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके आप ओपन कर सकते हो, या फिर गूगल क्रोम पे जाके या फिर गूगल पे आप सर्च कीजिए e filing income tax department का link Aadhaar with pan card, तो आपको वहाँ पे भी वेबसाइट मिल जाएगा जहाँ पे आप ई फिलिंग कर सकते हैं दो मिनट के अंदर। इसी तरह से आप जो अपना आधार कार्ड फिर PAN card को जो आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं। बिल्कुल आप लोग को यहाँ पे सिर्फ आधार कार्ड का नंबर डालना होगा, फिर वहाँ पे PAN card का नंबर और फिर आपको कैप्चा फिल करना होगा और डिक्लेयर करने के बाद सबमिट कर देना है, जिससे कि आपका जो है ई फिलिंग जो है लिंक हो जाएगा आपका आधार कार्ड से PAN card. जी हाँ दोस्तों, और उसी के साथ साथ आप अपना आपका अगर खुद पहले ही आप अगर PAN card अप्लाई कर दिए हैं, फिर उसके बाद आपका अगर लिंक कर दिए हैं तो आप उसका स्टेटस भी चेक कर सकते हो। इसी तरह से आप जो है PAN card और आधार कार्ड का स्टेटस लिंक है या नहीं है उसको चेक कर सकते हो बिल्कुल ईजी वे में। इसी तरह से कीजिए। सो मिलते हैं इसी तरह से टेक और यूट्यूब से रिलेटेड वीडियोज में, तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। मैं हूं सूरज कुमार, आपका दोस्त। जय हिंद, वंदे भारत।